जहें मातादी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में, दोस्तों दर्सकों के अनुरोध पर ये वीडियो आपके लिए प्रस्तूत है, नवरात्री में भूल कर भी ना करिए काम, वरना मातारानी हो जाती है रुष्ट, आज की वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे काम है, जो की नवरात्रों में भूल कर भी नहीं करने चाहिए, उनके बारे में जानकारी दे रही हैं, साथ ही हम आपको बताएंगे, ऐसी कौन सी वे तीन चीज़े हैं, जो की नवरात्रों में मातारानी को चड़ाना बहुती निंदनिय होता है, आपत करके, उनकी पूजा अराधना वे साधना करके, खुज कर ले, इसलिए वो इस बात का भी ध्यान रखता है, कि कहीं गलती से कोई गलती न हो जाए, ताकि मातारानी उससे रुष्ट ना हो, और उसके उपर सदेव प्रसन रहें, और सुक संबत्ती का आशिरवात दे, नवरात्रों में कुछ गलती कर बैठते हैं, जिसके कारण 9 दिन तक लगातार ब्रत रखने और देवी मा की पूजा करने के बावजूद, हमें कई बार उनकी पूजा का पूण फल प्राप्त नहीं होता है, या यूं कहें कि मन चाह फल प्राप्त नहीं होता है, नवरात्र में कई बार ऐसा होता है, कि हमारे खुद की समझ में नहीं आता, कि आकिर हमने ऐची क्या गलती की है, जिसकी बज़े से देवी ने हमारी पूजा को पूरी तरह स्विकार नहीं किया है, जबकि हमने पूण स्रद्दा भक्ती से मा की पूजा करने के साथ ही अन्य बातों का भी ध्यान रखा था, तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि देवी मा के इन नवरात्रों में किन बातों को करने से कताई बचना चाहिए, जिन से हम कई बार पूटियाए भूलबस हम कर बैठते हैं, दोस्तों स्थनातम धर्म में नवरात्री को शक्ती की पूजा का पर मा रहे हैं, तो आपको कुछ बातों का अत्यादिक ख्याल रखना चाहिए, ताकि देवी मा आप से किसी भी तरह से रुष्ट न हो जाए, देवी पुरान में उलेख है कि मा भगवती उनी की पूजा अर्चना सुईकार करती है, जो नारी का पूरा आधर वे सम्मान करते हैं, नारी की इज़द करने वालों से मा लक्षमी सदा ही प्रसने रहती है, इसलिए आपको इन बातों का ध्यान अकना चाहिए, कि जब भी नारी के दोरान खास तोर पर किसी भी नारी का आपको अनादर नहीं करना है, और नारी के दोरान ही क्यों कभी भी किसी भी नारी का अना आपना की है तो मान लीजिए कि आपके घर में घर पर आपने देवी मा को आमंतरित किया है इसलिए इस समय उनकी पूजा आरती आपको समय से हमेशा ही करनी चाहिए और साथ में कुछ भोग अवसे चड़ाना चाहिए इस बारे में आपको कभी नहीं बूलना है दोस्तो यदि आपने नो दिन तक का उपवास रखा है तो पती पतनी से दूरी बना कर रखे इस दोरान ब्रह्मचार्य का पालन करना अनिवारे होता है मा भगवती की पूजा अर्चना शुद्ध एवं पवित्र मन से ही करनी चाहिए यदि आप नवरात्री का ब्रत रखने में असमर्थ है तो भी नो दिन तक अपने खान पान का विशेश नेंतरा रखना चाहिए इस दोरान आपको मास मचली मदिरा लैसुन प्याज तामसिक भोजन जैसी बस्तूओं का बिलकुल भी सेवन नहीं करना चाहिए अपितु आपको सात्विक और सुद अहार का ही ग्रेंड करना चा या नहीं भी की है तो आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि घर में कभी भी कल है दुएस आधी का कोई भी कारण ना बने वे घर में मौजूद सदश से एक दूसरे का अपमान ना करें जिससे की आपके घर में अशांती बने ऐसी कोई भी कारण का कारण से आपको पहनने चाहिए यदि आप ब्रह्मूर्थ में नहीं कर सकते हैं तो सुबह सुबह प्रात्यकालिन जब भी आप उठें तो आपको शनानादी करके साफ सुत्रे कपड़े पहन लेने चाहिए इस दोरान काले रंग के और निले रंग के कपड़ों को पहनने से आपको बचना चा चाहिए नवरात्री के दोरान बिष्टर पर ना सो करके जमीन पर सोना चाहिए इसके अलावा गर में पूरे नो दिन तक एक पल्व के लिए भी अपने घर में ताला न लगाएं और घर को कभी भी अकेला छोड़ कर कहीं पर भी न जाएं क्योंकि नवरात्रे के दुनों मे आप जब भी नवरात्रों में माता की पूजा करते हैं तो माता रानी स्वेव आपके घर में एक महमान बन करके आती हैं इसलिए आपको उन्हें अपने घर में अकेला छोड़ करके कहीं भी नहीं जाना चाहिए नवरात्री के दिन में मूख और बेबस पशू पक्षियों क परेशान नहीं करना चाहिए बलकि इनके लिए आपको जितना संभव हो कि अथा सकती दाना और पानी की विवस्ता अवश्य करने चाहिए सास्त्रों में बरनित है कि मा दुरुगा का वाहन भी एक पशू है दिन में इश्वर का पाठ करें प्रात्यकालीन ध्यान करके परोस के लोगों और परिवार जनों के साथ आपको कीरतन रामायर का पाठ गीता का पाठ इत्यादी अवश्य करना चाहिए आप चाहें तो वीडियों में ये भी बताएंगे कि आपको ऐसी कौन सी वे तीन चीजे हैं जो नवरात्रों में आपको मातारानी को बिल्कुल भी नहीं चड़ानी है साथ ही आपको नवरात्र के दिनों में ना तो नीम्डू को काटना चाहिए और नहीं मातारानी को चड़ाना चाहिए ब बोग लगाना चाहिए, चाहें वे किसी बस्तू में आप गरमे बोजन बना रहे हैं, तो उसमें डाल करके भी आप मतारानी को भोग ना लगाएं, इसके अलावा किनी कारणों से बहुत से ब्यक्ति बाजार से खाना मंगा लेते हैं, और उसके बाद मतारानी को उसी खाने का आपको भोग नहीं लगाना चाहिए, केवल खाना आपको घर में ही बना करके मतारानी को उसको सचता से भोग लगाना चाहिए, बहुत से लोग नवरातरों में नो दिन का बरत रखते हैं, इसलिए वे फलार करते हैं, यानि कि बरत के दोरान फल खाते हैं, इसके लिए दोस पूर्ण नहों तब तक अपने स्थान को ना छोड़े। कई जगा ऐसा भी देखा जाता है कि लोग नवरात्रों के दोरान अपनी भूँख को मिटाने के लिए तंबाकु का सेवन करते हैं, तंबाकु चबाते हैं। गल्ती से भी अपने बृत के दोरान तंबाकु का सेवन बिल्कुल भी ना करें, वरना आपका ब्रत तूट जाएगा और माता रानी आपसे रुष्ट हो जाएगी, विद्वानों की माने, तो ब्रत करने वाले व्यक्तियों को नवरात्रे के 9 दिन तक अपना समय, फिजूल की बातों में ना लगा करके, धार्मी गरंतों का अध्यन क करना चाहिए, इन जिनों दुरुगा चालिसा या दुरुगा सब्सक्री का पाठ करना अत्यनती सुब माना गयाता है, तो दोस्तों आज की वीडियो में हमने आपको बताया, कि आपको नवरात्री के दोरान कौन से वे कार्ने हैं, जो नहीं करने चाहिए, साथ ही वे कौन स इतना ही, कल फिर आप से मुलाकात होगी, तब तक के लिए कमेंट बॉक्स में लिखते रहे, जैम आता दी